दोस्तों, आज मैं आपसे एक ऐसे ब्रांड के बारे में बात करने वाला हूं जिसको स्टार्ट किया है दो यंग एंटरप्रेन्योर्स ने। जी हां दोस्तों, अपने कॉलेज के डेज में इन्होंने इस ब्रांड की शुरुआत की और आज ये brand day by day success की नई ऊंचाइयां छू रहा है। जी हां दोस्तों, इन्होंने इस बिजनेस की पूरे मॉडल को ही चेंज करके रख दिया है। सबसे पहले इस ब्रांड की सबसे खास यूएसपी मैं आपको बता दूं कि ये आपको हर तरीके का हैंड होल्डिंग सपोर्ट देते हैं और मार्केट में इसी तरह के ब्रांड से आप कंपेयर करेंगे तो ये रॉयल्टी आपको हर जगह से कम मिलेगी। साथ ही साथ दोस्तों, आपको जिस तरीके से एक ब्रांड का सपोर्ट मिलने वाला है ये बहुत ही शानदार और जानदार होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, मैं doctor Ashish Agarwal, founder of Franchise Batao, आज आपसे बात करने वाला हूं चाय नगरी की। जी हाँ दोस्तों, चाय की नगरी मतलब चाय नगरी, नाम इतना जानदार है तो काम कितना जानदार होगा। इस ब्रांड की शुरुआत की दो यंग इंजीनियर्स ने। जी हाँ दोस्तों, जो कि इंजीनियरिंग करने के बाद किसी एमएनसी कंपनी में जॉब करने का सपना देखते हैं, लेकिन दिवम वाधवा जी ने और सिमरन सिंह जी ने चितकारा यूनिवर्सिटी से पढ़ते हुए इन्होंने चाय नगरी ब्रांड की शुरुआत की। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि 2018 में शुरू हुए इस ब्रांड की आज पूरी इंडिया में 30 से ज्यादा ब्रांचेज हैं। और दोस्तों जितनी भी इनकी ब्रांचेज हैं उसमें से मैक्सिमम ब्रांचेज प्रॉफिटेबल हैं और इसी वजह से चाय नगरी देश में एक लोकप्रिय ब्रांड बनता जा रहा है। और इसके पीछे एक बहुत बड़ा हाथ है इनके फाउंडर्स का, जिसमें कि दिवम वधवा जी के बारे में मैं आपको बता दूं। दिवम वधवा जी जो कि एक मोटिवेशनल स्पीकर हैं, बहुत सारे लोगों के लिए इंस्पिरेशन का स्रोत हैं। ना कि वो सिर्फ एक एंटरप्रेन्योर हैं बल्कि टेडेक्स स्पीकर भी रहे हैं और नेशन वाइड 30 अंडर 30 का इनको अवार्ड भी मिला हुआ है। मतलब कि दोस्तों जब आप जुड़ रहे हैं तो आप एक ऐसे टीम के साथ जुड़ रहे हैं जिनको लोग फॉलो करते हैं, जिनको कि बिजनेस का सही मायने में सेंस है, जो आपके साथ बिजनेस करना चाहते हैं। दोस्तों चाय नगरी की शुरुआत कॉर्पोरेट सेक्टर के लोगों को, स्टूडेंट्स को और जो बाहर रहकर एक बहुत बढ़िया फूड एंजॉय करना चाहते हैं उनके लिए शुरुआत की गई। यहां पर आपको बहुत सारे अलग अलग वैरायटी ऑफ मेन्यू मिलेंगे जहां पर कि हाई क्वालिटी इंग्रेडिएंट का यूज किया जाता है। मतलब कि आपको इनके किसी भी स्टोर पर क्वालिटी से समझौता नहीं मिलेगा, अफोर्डेबल प्राइस मिलेगा जिसको आप आसानी से अफोर्ड कर सकते हैं। और आपको इनके सभी स्टोर्स पर यूनिक इंटीरियर मिलेगा, बिल्कुल डिफरेंट इंटीरियर मिलेगा और आप एक बार नहीं बार बार इनके स्टोर पर जाएंगे। क्योंकि दोस्तों कोई भी ब्रांड बड़ा कब बनता है, जब उस ब्रांड की रिकॉल वैल्यू होती है, जब उस ब्रांड पर रिपीट कस्टमर्स होते हैं। और साथ ही साथ सबसे इंपॉर्टेंट, जब भी हम बात करें किसी फूड बिजनेस की तो इंपॉर्टेंट हो जाता है वहां का क्वालिटी ऑफ फूड और प्राइसिंग। ये सब चीजें आपको अपने पॉकेट रेंज में मिलेंगी, आपके लिए अपने लिए फेवरेबल मिलेंगी। इसीलिए यहां पर जो एक बार आता है बार बार आता है। ब्रांड रिकॉल बहुत अच्छा है, कस्टमर रिटेंशन बहुत अच्छा है, जिसकी की वजह से ये ब्रांड डे बाय डे आगे बढ़ रहा है और इनकी ब्रांचेज भी बहुत जल्दी प्रॉफिटेबल हो जाती हैं। तो दोस्तों यहां पर आपके लिए एक सवाल आता है कि आपको चाय नगरी या फिर ऐसे फूड सेगमेंट में क्यों जाना चाहिए।
ऐसे फूड सेगमेंट में आपको इसलिए जाना चाहिए क्योंकि यहाँ पर प्रॉफिटेबिलिटी जल्दी आ जाती है, मार्केट में एडॉप्शन रेशियो बहुत ज़्यादा है। अगर आपके पास क्वालिटी ऑफ फूड है, अफोर्डेबल प्राइसिंग में है, तो आपके लिए कस्टमर्स की कमी नहीं है। और वहां पर अगर आपको एक ऐसा ब्रांड मिलता है जिसके पास की ऑपरेशन एक्सेलेंस है, best in class marketing strategies हैं, तो यकीनन आपके लिए ब्रांड फेवरेबल रहने वाला है। और दोस्तों इसी वजह से Chai Nagri day by day grow कर रहा है। बहुत सारी स्टोरीज ऐसी भी हैं कि बहुत सारी जो इनकी फ्रेंचाइजीज हैं, जब इनके पास आते हैं वो मल्टीपल जगह और भी इंक्वायरी करते हैं, लेकिन जब Chai Nagri के फाउंडर्स से मिलते हैं, उनसे मिलने के बाद, उनका विजन और मिशन जानने के बाद, उनकी पूरी सोच जानने के बाद वो और कहीं नहीं जाते बल्कि Chai Nagri के साथ अपने बिजनेस स्टार्टअप की शुरुआत करते हैं। तो आप भी अगर कोई बिजनेस करने की सोच रहे हैं, किसी भी सेक्टर में करने की सोच रहे हैं, तो पहले एक काम करिए कि आपको डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दिया गया है, आप एक बार बातचीत कर लीजिए, वन ऑन वन मीटिंग कर लीजिए। मीटिंग करने के बाद अगर आपको लगता है कि यकीनन ये ब्रांड एक अच्छा ब्रांड है तो आप इसके साथ जाइए। दूसरा रीजन क्या है, लो इन्वेस्टमेंट में हाई प्रॉफिट मार्जिन है। जहां पर कि किसी ब्रांड में अगर आरओआई की बात करूं कि दो परसेंट से पांच परसेंट आता है, तो यहां पर आरओआई पांच परसेंट से लेकर दस परसेंट तक भी आ जाती है। मतलब कि आसानी से आप बारह से अठारह महीने में रिटर्न ऑफ कैपिटल एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और यकीनन अगर आपने अच्छे से काम किया इस ब्रांड के साथ तो आपको ये बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट देके जाएगा। लेकिन ये रिजल्ट जो देकर जाएगा, यहां पर आपको बिजनेस मिलेगा कैसे कैसे और क्या खासियत है, आइए एक बार और जान लेते हैं। सबसे पहली बात हम आपको बता दें कि अगर आप जब भी Chai Nagri में आते हैं तो इनका जो मेन्यू है, मेन्यू बहुत ही वाइड मेन्यू है। आपको सिर्फ और सिर्फ चाय नहीं मिलेंगी, चाय के अलावा आपको हॉट एंड कोल्ड बेवरेजेस मिलने वाले हैं। आपको यहाँ पर पिज्जा, पास्ता, बर्गर और फ्राइज की पूरी रेंज मिलने वाली है। और सबसे इंपॉर्टेंट मैं आपको बताऊं कि Chai Nagri में स्पेशल क्या है। Chai Nagri में स्पेशल है मॉकटेल्स इंजेक्शन। Chai Nagri में स्पेशल है आपको सैलेड्स। अगर आप हेल्थ कॉन्शियस हैं तो आपके लिए भी आपको डिशेस मिलेंगी। आपको यहाँ शॉर्ट्स मिलेंगे, यहाँ पर आपको चाय के सेक्स मिलेंगे, यहाँ पर आपको सैंडविच मिलेंगे। और इनका जो मेन्यू है बहुत ही वाइड है, जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है। आपको बहुत ही जबरदस्त और बहुत ही क्वालिटी मेन्यू मिलने वाला है एट Chai Nagri. यहां पर आपको जो इंटीरियर होता है इनका, हर एक आउटलेट पर आपको अलग-अलग इंटीरियर मिलेगा। जरूरी नहीं है कि इन्होंने एक जैसा इंटीरियर बना दिया और वही इंटीरियर हर जगह। हिंदुस्तान जो है विविधताओं का देश है, हर सौ किलोमीटर में भाषाएं चेंज हो जाती है, पानी चेंज हो जाता है, लोगों के टेस्ट चेंज हो जाते हैं। तो हर जगह एक जैसा इंटीरियर ना रखकर जहां पर आप इंटीरियर खोलेंगे वहां के लिए स्पेसिफिक इंटीरियर डिजाइनिंग की जाती है। वहां पर कैसा इंटीरियर लोगों को पसंद आएगा, वहां की लोकेशन कैसी है, वहां पर आपको एरिया कितना बड़ा मिल रहा है, उसके हिसाब से इंटीरियर डिजाइनिंग की जाती है इन बिटवीन योर बजट. ये सबसे बड़ी यूएसपी है Chai Nagri ब्रांड की। जब आप देख जाएंगे इस ब्रांड पर, फूड टेस्ट करेंगे, क्वालिटी देखेंगे, आप इनके ऑनर से मुलाकात करेंगे तो यकीनन आपको समझ में आएगा कि जो मैं बोल रहा हूं सही बोल रहा हूं या गलत बोल रहा हूं। अब यहां पर हम बात कर लेते हैं कि इनके बिजनेस मॉडल क्या-क्या हैं। तो मेनली इनके दो बिजनेस मॉडल हैं, जिसमें कि आपका टेक अवे हो गया और डाइनिंग हो गया। लेकिन अगर आपके पास स्पेस ज्यादा है तो आप कैफे मॉडल में भी जा सकते हैं, लाउंजेस में भी जा सकते हैं। मैं आपको बताऊंगा हर एक मॉडल के बारे में अलग-अलग, लेकिन पहले हम बात कर लेते हैं कंपनी जो आपसे Franchise फीस ले रही है, कंपनी जो Franchise फीस लेती है वो चार लाख प्लस जीएसटी लेती है, लेकिन इस चार लाख प्लस जीएसटी में से एक लाख रुपए वो सीधा सीधा आपके ऊपर खर्च कर देती है। जी हाँ दोस्तों, यहां पर आपको क्या क्या मिलता है आइए मैं आपको फटाफट से बता देता हूं। चार इंप्लॉय के लिए पूरा ड्रेस का सेट आपको कंपनी की तरफ से मिलता है। तीन सौ स्क्वायर फीट तक के स्टोर की इंटीरियर डिजाइनिंग 2D और 3D मॉडल कंपनी आपको अपने पैसे से बनाकर देती है, उसके लिए आपको इन्वेस्टमेंट नहीं करना है। अगर 300 स्क्वायर फीट से बड़ा है तो आपको जो एक्स्ट्रा कॉस्ट है वो बियर करनी होती है। इसके अलावा दोस्तों, जब आप Chai Nagri की Franchise लेंगे तो आपको ट्रेनिंग के लिए स्टाफ बुलाना पड़ेगा, हेड शेफ कंपनी आपको भेजती है, तो इस, इसके हेड शेफ की एक महीने की सैलरी, आने जाने का खर्चा और एकोमोडेशन और फूडिंग का खर्चा। किसी भी बिजनेस को लेने से पहले और लेने के बाद प्रमोशन बहुत जरूरी है और Chai Nagri तीस हजार रुपए का बजट आपके ऑनलाइन प्रमोशन पर लगाता है, वो भी अपनी पॉकेट से। जी हां दोस्तों, Chai Nagri आपका प्री ओपनिंग प्रमोशन और पोस्ट ओपनिंग प्रमोशन तीस हजार रुपए तक का अपने पॉकेट से करता है, मतलब कि आपके लिए ग्राहक पहले दिन से लाने का काम कर रहा है Chai Nagri. तो ये सारा सपोर्ट आपको Franchise फीस के अंडर मिलता है। सपोर्ट और भी बहुत सारा है, रेगुलर हैंड होल्डिंग सपोर्ट, आपको लोकेशन चूज करने में सपोर्ट, आपके मेन्यू कस्टमाइजेशन में सपोर्ट, किस तरीके का मेन्यू आपके यहाँ होना चाहिए, प्राइसिंग सेटअप करने में सपोर्ट, मतलब कि जो भी आपको हैंड होल्डिंग सपोर्ट होते हैं हर तरीके का सपोर्ट कंपनी की तरफ से मिलता है। और इन सारे सपोर्ट में आपको जो रॉयल्टी फीस पे करनी होती है, जो सबसे खास अभी मैंने आपको बताया, पहला इनकी Franchise फीस जो आप चार लाख रुपए दे तो रहे हैं, लेकिन इस चार लाख के अंदर कंपनी आपको ये बहुत सारे अलग-अलग सपोर्ट दे रही है। अब साथ ही साथ जो रॉयल्टी इनकी है, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि ये मार्केट से बहुत कम है, तो मैं आपको बता दूं इनकी जो रॉयल्टी है वो मात्र दो परसेंट है। टू परसेंट इनका रॉयल्टी चार्ज है और ये टू परसेंट रॉयल्टी में भी कंपनी आपको एक सर्विस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट देती है, जिसमें कि आपकी मार्केटिंग हो सकती है, अलग-अलग तरीके से कंपनी आपको सपोर्ट करती है। मतलब जो आप रॉयल्टी भी दे रहे हैं उस रॉयल्टी के अंदर भी आपके लिए ग्राफिक्स बनाकर देना, आपका सोशल मीडिया मैनेजमेंट करना, एक सर्विस आपको कंपनी बिल्कुल फ्री दे रही है। अगर आप मान लीजिए पांच लाख की सेल होती है तो दो परसेंट आपको दस हजार रुपये पे करने होते हैं। अगर कंपनी आपका सोशल मीडिया मैनेज करती है तो आज के दिन आप अगर मार्केट में कोई सोशल मीडिया मैनेजर हायर करेंगे तो उसी को आपको तीस हजार से पचास हजार रुपये देने पड़ जाएंगे। तो एक तरीके से रॉयल्टी के बदले कंपनी आपका खर्चा बचा रही है। और इसके अलावा क्या बेनिफिट है, जो आप Franchise फीस पे करते हैं वन टाइम है, आपको बार बार नहीं देनी है कि हर तीन साल में हर पांच साल में आप Franchise फीस देते रहिए, ऐसा कुछ नहीं है। कोई हिडन कॉस्ट नहीं है, कोई एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है। कंपनी आपसे जो कमिट करती है, जो आपको कहती है, जो मैंने आपको बताया, वही आपके एक्सपेंसेस आएंगे। तो यहां पर पहले मैं आपको इनका Franchise मॉडल बता देता हूं, बिजनेस मॉडल बता देता हूं, जिसमें कि आपका टेक अवे मॉडल हो गया। एरिया रिक्वायरमेंट होती है सौ से एक सौ अस्सी स्क्वायर फीट, मतलब कि छोटी जगह पर भी आप आसानी से Chai Nagri का टेक अवे आउटलेट स्टार्ट कर सकते हैं। इनकी जो Franchise फीस है वो है साढ़े तीन लाख रुपए, रॉयल्टी आपको टू परसेंट पे करनी है और इंटीरियर आपको इक्विपमेंट्स और रॉ मटेरियल मिलाकर आप टोटल इंक्लूडिंग Franchise फी आप इनका टेक अवे मॉडल स्टार्ट कर सकते हैं सात से आठ लाख रुपए में।
अब दो नंबर पर हम आते हैं कि अगर आप डाइनिंग मॉडल स्टार्ट कर रहे हैं तो डाइनिंग मॉडल में आपके पास कम से कम 250 से 300 350 स्क्वायर फीट की जगह होनी चाहिए, जिसमें कि लोगों के बैठने की भी जगह हो। तो अगर आपके पास इतनी जगह अवेलेबल है तो आपको चार लाख रुपए Franchise फ़ी पे करनी है और जो पूरा स्टोर सेटअप करने का खर्चा आता है, वो आपका 10 से 12 लाख रुपए का आता है। तो 10 से 12 लाख रुपए में आपका पूरा स्टोर सेटअप हो जाता है। रॉयल्टी फ़ीस यहाँ पर भी दो परसेंट ही है। रॉयल्टी फ़ीस कहीं पर भी चेंज नहीं है, एक जैसी रहती है। अगर आपके पास ज़्यादा बड़ी जगह है, सपोज़ करिए आपका पाँच सौ स्क्वायर फीट, आठ सौ स्क्वायर फीट या हज़ार स्क्वायर फीट जगह है, तो आप वहाँ पर भी चाय नगरी की Franchise सेटअप कर सकते हैं। जो सेटअप का खर्चा आएगा वो एक्चुअल बेसिस पर रहेगा। इसके अलावा कंपनी को आपको चार lakh plus GST franchise fee pay करनी रहेगी। तो इस तरीके से कंपनी तीन अलग अलग बिज़नेस मॉडल में काम कर रही है। आपके पास जैसी जगह है, जैसी लोकेशन है, आपको लगता है कि वहाँ पर कस्टमर मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, आप कंपनी को एक बार अपनी स्टोर की फोटोज, लोकेशन भेजकर अप्रूव करा सकते हैं। अगर कंपनी अप्रूव कर देती है तो यकीनन आप वहाँ पर कंपनी की Franchise ले सकते हैं। दोस्तों यहां पर दो चीज आपको बतानी है, एक आपकी कमाई कितनी होगी, दूसरा आपका प्रोसेस क्या होगा। तो यहां पर तो सबसे पहली बात कि किस तरीके से आपका पूरा स्टोर सेटअप होगा, स्टोर सेटअप करने का प्रोसेस क्या रहेगा। तो सबसे पहले मार्केट रिसर्च, जो शायद ही कोई कंपनी करती है। जब भी आप किसी की भी Franchise ले या किसी को Franchise दें तो आप देखिए कि जिस लोकेशन पर आप Franchise दे रहे हैं या ले रहे हैं, क्या वो मार्केट आपके बिजनेस के लिए सही है या नहीं है। गलत जगह अगर आउटलेट खोल दोगे तो कितना ही अच्छा ब्रांड क्यों ना हो, डाउन जाएगा ही जाएगा। सबसे पहले कंपनी क्या करती है, मार्केट रिसर्च करती है, लोकेशन फाइनलाइजेशन करती है। लोकेशन फाइनलाइज होने के बाद आपकी इंटीरियर डिजाइनिंग होती है, किस तरीके से जितना इलाका आपका है उसके अंदर कैसा सेटअप बने कि लोगों को बहुत पसंद आए, इंटीरियर डिजाइनिंग हो जाएगी। इंटीरियर डिजाइनिंग के बाद आपकी टेक्नोलॉजी पूरी अपडेट की जाएगी कि आपका सॉफ्टवेयर क्या हो, इन्वेंट्री मैनेज कैसे हो, ये सब चीजें की जाएंगी। साथ ही साथ सोशल मीडिया के ऊपर आपके स्टोर का मार्केटिंग की जाएगी। जब ये सब चीजें हो जाती हैं तो आपको रॉ मटेरियल डिस्पैच किया जाएगा, जो भी रॉ मटेरियल होंगे। रॉ मटेरियल डिस्पैच करने के साथ साथ ही स्टाफ की ट्रेनिंग और डेवलपमेंट वो स्टार्ट हो जाएगी, ताकि कि आपके सारे काम साइमल्टेनियसली साथ साथ चलते रहें, आपको स्टोर ओपन करने में बहुत ज्यादा समय ना लगे। लेकिन बहुत सारे लोग ये पूछते हैं कि डिसीजन लेने के बाद कितना समय लग सकता है चाय नगरी का आउटलेट स्टार्ट होने में, तो ये आपको 20 दिन से लेकर 40 दिन के बीच में लगते हैं। डिपेंड करता है कि आपका स्टोर कितना बड़ा है, आप कितने फास्ट तरीके से काम करवा रहे हैं और आप कंपनी को किस तरीके से सपोर्ट कर रहे हैं। जैसे आप सपोर्ट करेंगे उतनी जल्दी आपको स्टोर सेटअप होकर मिल जाएगा। तो दोस्तों ये तो बात हो गई कि किस तरीके से कंपनी के साथ जुड़कर आप चाय नगरी की Franchise ले सकते हैं। कॉल करिए, बातचीत करिए और लोकेशन फाइनलाइज करिए। बाकी सब चीजों का कंपनी का एक एसओपी बना हुआ है, प्रोसेस बना हुआ है, आपको प्रॉपर तरीके से स्टोर सेटअप करने में हेल्प की जाएगी। अब बात आ जाती है कमाई कहां से आएगी, कितनी कमाई आएगी। तो यहां पर अर्निंग प्रॉस्पेक्ट क्या क्या है। सबसे पहला अर्निंग प्रॉस्पेक्ट तो देखिए आपकी सेल्स ही है।
आपका जो मेन्यू है, जितनी सेल्स आएगी उसमें प्रॉफिट मार्जिन बड़ा अच्छा होता है। या इस तरह के बिजनेस में हमेशा 55 से 60 परसेंट का प्रॉफिट मार्जिन होता ही होता है। आपका ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन होता है, उसके बाद आपको रेंट, इलेक्ट्रिसिटी और स्टाफ एक्सपेंसेस ये सब बियर करने होते हैं। लेकिन यहाँ पर कंपनी आपको और भी अलग अलग तरीके से इनकम अपॉर्चुनिटी दे रही है। टी पैकेजिंग, गिफ्ट बॉक्सेस आपको देती है। आप अपने आउटलेट पर रिटेलिंग ऑफ टी लीव्स कर सकते हो। जो आपके पास आएगा, चाय पसंद आएगी, वो चाय पत्ती आपसे परचेज करके लेके जाएगा, तो वहां से आपको इनकम आएगी। दूसरा दोस्तों कॉर्पोरेट गिफ्ट बॉक्सेस, जिसके लिए आप कॉर्पोरेट से टाइप कर सकते हो, बैंक से, यूनिवर्सिटी से और अलग अलग जगह आप इन गिफ्ट बॉक्सेस को सेल कर सकते हो। और ये डिस्ट्रीब्यूशन का लाइसेंस आपको कंपनी की तरफ से मिलता है एट नो एक्स्ट्रा कॉस्ट, और इससे आप एक एक्स्ट्रा इनकम भी अर्न कर सकते हैं। मतलब कि आपके पास सिर्फ प्रॉफिट फ्रॉम द मेन्यू नहीं आएगा, बल्कि टी लीफ सेल करके और इनके गिफ्ट बॉक्सेस सेल करके भी प्रॉफिटेबिलिटी आएगी। आपको multiple source of income company दे रही है और डे बाय डे नए नए तरीके से रिसर्च एंड डेवलपमेंट कर रहे हैं। क्योंकि दोस्तों दो यंग इंजीनियर्स जिन्होंने शुरुआत की 2018 में, आज 30 से ज्यादा आउटलेट पैन इंडिया रन कर रहे हैं और बहुत सारे आउटलेट अंडर प्रोसेस हैं जो कि बहुत जल्दी आपको अपने शहर के आसपास भी देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों अगर आपके शहर में चाय नगरी का आउटलेट नहीं है तो किस तरीके से आपको इसकी Franchise मिलेगी, डिस्क्रिप्शन में सारी डिटेल दे दी गई है। आप सीधा कॉल करिए, कंपनी से बातचीत करिए और देखिए कि आपके शहर में है। अगर नहीं है तो सीधा कॉल घुमाइए, बातचीत करिए और अपने शहर में इस Franchise को आप लेकर आ सकते हैं। लाने से पहले आप एक बार अच्छे से अपनी मार्केट को रिसर्च कर लीजिए, देख लीजिए क्या आपके शहर में मिलेगा। कंपनी से वन टू वन बातचीत करिए, पर्सनल लेवल पर जाकर बात करें, पूरी वेरिफिकेशन अपने लेवल पर करें और उसके बाद ही किसी भी बिजनेस की शुरुआत करें। जब आप किसी भी बिजनेस सेटिस्फाई हो, वहां के टीम से सेटिस्फाई हो, वहां के सिस्टम से सेटिस्फाई हो, उसके बाद ही आपको कोई भी बिजनेस की शुरुआत करनी चाहिए। ऐसे ही अलग अलग बहुत सारे बिजनेस के लिए देखते रहिए Franchise Batao. मैं डॉक्टर आशीष अग्रवाल आपके लिए नई नई Franchise Business ideas लेकर आता हूं आपके इसी चैनल Franchise Batao पर। आप सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिए। देखते रहिए। मैं हूं डॉक्टर आशीष अग्रवाल। जय हिंद, जय भारत।